नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, रसिया और यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हो चुका है और उसका इम्पैक्ट जो है आपको स्टॉक मार्केट में दिख रहा होगा। जिनके पास Investment पहले से हैं या फिर जो Investment करने की सोच रहे हैं उनको क्या करना है, कैसे करना है, बता दूं आपको। ये आपको फर्स्ट टाइम मार्केट जो है डाउन नहीं हो रहा। जो आप देख रहे हो कि आपका मार्केट फोर परसेंट डाउन है, थ्री एंड हाफ परसेंट डाउन है, ये आपका फर्स्ट टाइम नहीं हो रहा। अगर आप देखते हो हिस्ट्री तो आपको 2020 का भी आपको कोरोना क्रैश याद होगा। आपका ये फर्स्ट टाइम है, फर्स्ट टाइम मार्केट में आए हो तो आपको ये लग रहा होगा कि मार्केट डूबने वाली है, खत्म होने वाली है। ये कंडीशंस मार्केट में आपको आती रहेंगी, जाती रहेंगी। तो ये चीज़ें आपको बस ध्यान रखना है कि मार्केट कैसे वर्कआउट करता है। मैं आपको चीज़ें बता दूं, लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप में क्या इंपैक्ट होता है Stock Market क्रैश होने का। इसको आप क्रैश बोल सकते हो या फिर आप शॉर्ट टर्म के लिए जो है इंपैक्ट देख सकते हो आप। लॉन्ग टर्म इंपैक्ट मुझे लगता है यहाँ पे ज़्यादा होने वाला है। यहाँ पे देख लो, मैं आपको निफ्टी फिफ्टी का जो है यहाँ पे दिखाता हूँ, 3.43% का जो है डाउनफॉल है। मैं चीज़ें बता दूं आपको, इसमें 50 स्टॉक्स हैं। यहाँ पे मैं चेंज वॉल्यूम कर रहा हूँ, चेंज वॉल्यूम किया मैंने, यहाँ पे आपको देखो 3.43% निफ्टी आपका डाउन है, मतलब निफ्टी इंडेक्स। इसमें आपके 50 स्टॉक्स हैं, कोई स्टॉक्स 8% डाउन है, कोई स्टॉक 7.5% डाउन है, कोई स्टॉक 6.96% डाउन है। तो ये सब का एवरेज, ये 50 स्टॉक्स जो हैं आपके, ये सब का एवरेज और जो नीचे आया हुआ है उसका एवरेज आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं ऑलरेडी बता रखा हूँ, लार्ज कैप में 50-60% in worst case, mid cap में 70-80% और स्मॉल कैप में 80-90% इन वर्स्ट केस देखने के लिए आप तैयार हो तो आप Investment कर सकते हो। मार्केट नीचे है, इसका मतलब ये नहीं कि हीरो मोटोकॉर्प या फिर मारुति या फिर यूपीएल या फिर महिंद्रा एंड महिंद्रा अपना प्रोडक्ट बनाना बंद कर देगी, उसका प्रोडक्ट मार्केट में बिकना बंद हो जाएगा। ये शॉर्ट टर्म इंपैक्ट है, जब तक रहेगा आपको डाउनफॉल देखना पड़ेगा। ये आपका पार्ट है स्टॉक मार्केट का Investment का, यही आपको देखना है, इसी चीज़ को आपको डाइजेस्ट करना है। ये जैसे ही आप कर लोगे वो आपका आपके लिए अच्छा रहेगा, पोर्टफोलियो के लिए अच्छा रहेगा। ये निफ्टी 50 का रिटर्न है, आपको दिखा दिखा दिया मैंने आपको। निफ्टी 50 जो है आपको, और मान लो 3% डाउन होता है तो उसमें कितने स्टॉक्स जो हैं, कोई स्टॉक्स आपका प्लस में भी है, कोई स्टॉक्स 1.5% भी डाउन है आपका। तो सबका एवरेज मिला के टॉप 50 स्टॉक्स का यहाँ पे आपको 3.43% निफ्टी डाउन है। मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ मिड कैप 50, मिड कैप का देख लेते हैं क्या हाल है। मिड कैप इंडेक्स आपका ऑलमोस्ट 5% डाउन है। ये हमेशा जो है लार्ज कैप जो भी इंडेक्स होता है उससे डाउन ऊपर ही रहता है, क्योंकि यहाँ फिर जो है ज़्यादा रहता है। चेंज पे क्लिक किया, यहाँ पे देख लो, यहाँ भी आपका मैक्सिमम जो पोर्टफोलियो है वो आपका ऑलमोस्ट 7 8 9% का जो है डाउनफॉल दिख रहा है। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, अगर निफ्टी 10-20% डाउन होगा, मिड कैप स्टॉक आपका 30-40% डाउन होगा, स्मॉल कैप स्टॉक्स आपका जो है 50-60% डाउन होगा, वो चीज़ ध्यान रख लेना, क्योंकि वहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा सेल होता है और डाउनफॉल जो है ज़्यादा दिखता है स्मॉल एंड मिड कैप में। तो यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई। ये जो मिड कैप 50 स्टॉक्स हैं उसका एवरेज रिटर्न आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, उसमें आपको जो भी है यहाँ आपको दिख रहा होगा। अब मैं आपको स्मॉल कैप 50 लेता हूँ, यहाँ पे देख लो 5.52% का डाउनफॉल है। यहाँ पे मैं चेंज पे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे देखो स्मॉल कैप में India Bull Housing Finance 14% down है, वॉकेट फार्मा 12% डाउन है, जाहिर सी बात है large cap, mid cap, small cap में आपको चीज़ें बता रखी है। यहाँ पे लार्ज कैप में डाउनफॉल भी आपका प्रपोर्शनेट जो है, जो भी आपका इंडेक्स डाउन हुआ उसके प्रपोर्शनेट में रहेगा, रिटर्न भी वैसे ही रहने वाला है। मिड कैप में आपको थोड़ा ज़्यादा रिटर्न चाहिए, थोड़ा आपको ज़्यादा रिस्क लेना पड़ेगा। स्मॉल कैप में आपको थोड़ा और एक्स्ट्रा रिटर्न चाहिए, बूस्टअप चाहिए अपने पोर्टफोलियो में, तो आपको थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा जो है डाउनफॉल देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे चीज़ें जो है आपको यहाँ पे दिख जाएंगी, घबराना नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि मतलब मार्केट डाउन हो रहा है तो मतलब कंपनियां प्रोडक्ट बनाना बंद कर देंगी या फिर क्लोज हो रही हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मार्केट फिर से जो है नॉर्मल होगा, बैक टू नॉर्मल होगा या कुछ भी होगा तो ये स्टॉक्स ऐसे ही ऊपर जाने वाली है। तो चीज़ें क्लियर कर लेना, आपको मैंने बता रखा था, डाइजेस्ट आपको करना पड़ेगा, क्योंकि आप बैंक एफडी में इन्वेस्ट नहीं कर रहे, आप इन्वेस्ट कर रहे हो स्टॉक मार्केट में, तो आपको रिटर्न जो है वो आपको वॉलेटिलिटी को देख के ही आने वाला है। और आपको आपने इसको डाइजेस्ट कर लिया तो आपके लिए ठीक है, नहीं तो आप लॉस में सेल करोगे। फिर से मान लो आपने सेल कर दिया, मैं फिर से बता रहा हूँ सर क्या मैं अभी सेल कर दूँ और नीचे आएगा तो बाई कर लूँगा। आपको नहीं पता मार्केट आज करेक्ट हो जाएगा और नीचे करेक्ट होगा या कल ऊपर जाएगा। और मान लो कल मार्केट फिर से नॉर्मल होता है तो फिर से स्टॉक्स 12-13% ऊपर रहेंगे। तो आप हंड्रेड रुपीज़ में खरीद रहे हो, एट्टी रुपीज़ में सेल कर रहे हो, सोच रहे हो आप सिक्सटी रुपीज़ आएगा, एट्टी रुपीज़ से फिर से वो नाइन्टी रुपीज़ चला गया, तो आपका ट्वेंटी परसेंट तो लॉस हंड्रेड से एट्टी आपको सेल करने में हुआ है, फिर एट्टी से नाइन्टी पे आप बाई करोगे, वहाँ भी आपको जो है टेन ट्वेल्व परसेंट का लॉस है। ऑलमोस्ट आपको अपसाइड डाउन साइड दोनों में लॉस होने वाला है। अगर नीचे, हाँ मार्केट नीचे आ गया तो बेनिफिट है आपको, लेकिन अगर आप कंफर्म हो तभी करना, नहीं हो तो छोड़ दो, ठीक है। पैसे हैं तो ऐड करना, नहीं है तो छोड़ दो, मार्केट बस देखते रहो। ये आपका मार्केट फर्स्ट टाइम नहीं है, ये आपका 2000 में क्रैश हुआ था आईटी क्रैश, उसके बाद 2008 में फाइनेंशियल क्रैश। तो चीज़ें क्लियर है, आपको बस चीज़ें समझनी है, इन्वेस्ट कर किए रहना है, चीज़ें आपको देखते रहना है। पैसे हैं इंडेक्स में फिर से बोल रहा हूँ, फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर हो, index mutual fund the best option है। फोर परसेंट डाउन है इंडेक्स आपका, ऐड कर सकते हो, ऐड कर लो। एंड निफ्टी बीज हो गया, बैंक बीज हो गया, जूनियर बीज हो गया, जो भी आपको इन्वेस्ट करना है इन्वेस्ट कर सकते हो, या पर्टिकुलर स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हो तो आप देखते रहना। ये आपको मान लो थोड़ा करेक्ट होता तो और भी अच्छे रेट पे मिलेगा आपको, तो कोई दो राय नहीं है आपको कि मतलब जो है आपको डाउनफॉल देखना पड़ेगा। B S C, M C X देख लो, eight percent, ten percent, twelve percent down है, सी डी एस एल, चीज़ें आप देख लो आज, ठीक है, क्योंकि इंडेक्स ही आपका सिक्स परसेंट डाउन है, ऑलमोस्ट सिक्स परसेंट डाउन है। तो यहाँ पे देखो स्मॉल कैप आपका सिक्स परसेंट डाउन है, लेकिन लार्ज कैप आपका जो है थ्री पॉइंट फाइव परसेंट डाउन है, सीधा डबल है। लार्ज कैप अगर मान लो टू परसेंट डाउन होगा तो स्मॉल कैप फोर परसेंट डाउन होगा, इसलिए बोल रहा हूँ लार्ज कैप अगर मान लो करेक्ट होता है, क्या बोलते हैं ट्वेंटी परसेंट, तो स्मॉल कैप आप, आपका फिफ्टी सिक्सटी परसेंट करेक्ट होगा, जिसमें से स्टॉक्स, पर्टिकुलर स्टॉक्स और भी ज़्यादा करेक्ट हो सकते हैं, और भी ज़्यादा करेक्ट हो सकते हैं, वो चीज़ ध्यान रखना। फिर fourteen five six percent down है आपका, लेकिन यहाँ पे आपका स्टॉक जो है फिफ्टीन परसेंट डाउन है। तो चीज़ें क्लियर कर लेना, और चीज़ें आपकी सही हैं, चीज़ें आपको पता है, इंडेक्स है, म्यूचुअल फंड से तो घबराने की बात नहीं है।
अपॉर्चुनिटी है आपके पास, ऐड कर सकते हो, ऐड करते रहो, पैसे हैं, अगर नहीं है तो भी आप देखते रहो, कोई दिक्कत नहीं है आपको, बस मार्केट समझ में आ जाए एक बार, फिर दिक्कत नहीं होने वाली। बने रहो, कुछ होने वाला नहीं है, ये चीज़ें ऐसी चलती रहती है। इसलिए बोलता हूँ जब भी स्टॉक मार्केट में आते हो चीज़ें क्लियर कर लेना। लार्ज कैप में फिफ्टी सिक्सटी परसेंट, मिड कैप में सिक्सटी सेवेंटी एटी परसेंट और स्मॉल कैप में एटी नाइन्टी परसेंट डाउनफॉल देखने के लिए तैयार रहना। इन वर्स्ट केस इसी को बोलते हैं सिस्टमेटिक रिस्क, कभी भी आ सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो उसके लिए आपको तैयार रहना होगा। टाइम फ्रेम है, मोमेंटम देख सकते हो, आपका पोर्टफोलियो जो है लॉन्ग रन में परफॉर्म कर देगा। चीज़ें क्लियर रखना, मैंने बता रखा है। वैसे मैं एट पी एम लाइव आऊँगा, जो भी सवाल होगा पूछ लेना। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat अकाउंट लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है मैं नाइट को एट पी एम लाइव आऊँगा, वहाँ पर पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहाँ भी Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो दोस्तों। धन्यवाद।